तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के दो चैप्टर, चैप्टर नंबर एट और नाइन, इन दोनों चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करने वाले हैं। हाँ, जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों के बुक में इन दोनों चैप्टर से दिए गए हैं, पूछे गए हैं, वो सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट कराने वाली हूँ। इसी वजह से वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि दो चैप्टर का सोल्यूशन मात्र आज के इस एक वीडियो में होने वाला है और इसी तरीके से दो दो चैप्टर आप लोगों को कंप्लीट कराए जाएंगे, यानी कि इसके अगले वीडियो में दस और ग्यारह, आज के इस वीडियो में आठ और नौ दो चैप्टर कंप्लीट होगा, तो इसके अगले वीडियो में दस और ग्यारह, फिर उसके अगले वीडियो में बारह और तेरह, इस तरह दो दो चैप्टर कंप्लीट होगा। तो बस आप लोग कंटिन्यूअस बने रहें, क्योंकि कुछ स्टूडेंट जो है ना वो उनका इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है, छोड़ो बाद में कर लिया जाएगा, ठीक है ना। तो वो जैसे कि फर्स्ट वीडियो देखते हैं पूरा एक्साइटमेंट के साथ, चैप्टर वन और टू कंप्लीट कर लिए, फिर थ्री फोर की बात आई तो थोड़ा इंटरेस्ट कम हो जाता है, फिर फाइव और सिक्स की बात आई तो और थोड़ा सा इंटरेस्ट कम हो, हो जाता है, और सिक्स सेवन की बात आती है तो और इंटरेस्ट कम हो जाता है, और एट नाइन पर तो वो छोड़ ही देते हैं देखना कि छोड़ो उधर क्वेश्चन आंसर नहीं करेंगे। तो इस तरह आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं करना है, इंटरेस्ट बनाए रखना है। और इसी वजह से तो मैं बोल, मुझे पता था कि एक ही वीडियो में मैं सारे चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कराऊंगी ना तो आप लोग कभी नहीं कंप्लीट कर पाएंगे और ना ही आपसे याद हो पाएगा। इसी वजह से मैं दो दो चैप्टर करके चैप्टर वाइज आप लोगों को क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करा रही हूँ। तो बस आप लोग अगर यहाँ पर कमज़ोर पड़ गए ना क्वेश्चन आंसर, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप लोग याद कीजिए लिखिए, नहीं, ये मैं कहना चाह रही हूँ कि क्वेश्चन आंसर हमारे द्वारा, हमारे हाथों द्वारा मैं खुद से तैयार करके सिंपल और आसान भाषा में आंसर तैयार करके आप लोगों को बाद में कराऊंगी, लेकिन अभी जो आप लोगों को क्वेश्चन आंसर मैं करा रही हूँ ये इसलिए करा रही हूँ ताकि जो आप लोग चैप्टर पढ़ चुके हैं उस हिसाब से आप लोग खुद से आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं, और जो जवाब आप लोगों को बताया जा रहा है, जो आंसर बताया जा रहा है, उससे आप लोगों को पता चले कि हाँ आंसर कैसे लिखा जाता है, स्टार्टिंग और एंडिंग कैसे होना चाहिए, ठीक है ना। इस वजह से आप लोगों को क्वेश्चन का आंसर पता चले कि हाँ आंसर इसी तरीके से लिखा जाता है, आंसर इसी तरह से लिखा जाना चाहिए, ठीक है। इसी वजह से मैं ये हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज क्वेश्चन आंसर करा रही हूँ। अब ज़रूरी नहीं है कि हर एक क्वेश्चन का इतना लंबा लंबा आंसर है तो आप लिखना शुरू कर दें। आप लिख, आप चाहे तो लिख सकते हैं, लेकिन आप कितना लिखेंगे, बहुत ज़्यादा लंबा लंबा आंसर है, ठीक है, और चालीस चैप्टर है, चालीस चैप्टर का लिखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा परेशानी होगी आपको। तो लिखे नहीं, आप तुरंत अपने माइंड में फिट करें ना, माइंड में लिखना शुरू करें, कॉपी में नहीं। कॉपी में लिखेंगे तो कॉपी में ही लिखा रह जाएगा, माइंड में लिखेंगे तो माइंड में ही लिखा रहेगा, ठीक है। मतलब कि आप लोगों को चीज़ें याद रहेंगी। क्वेश्चन का आंसर चलो पूरा कंप्लीट मतलब हूबहू नहीं याद होता है, लेकिन कुछ तो आंसर याद रहेगा ना, थोड़ा बहुत तो याद रहेगा कि हाँ इस क्वेश्चन का आंसर इस तरह से होना चाहिए, मैम इस तरह से क्वेश्चन आंसर कराई थी, ठीक है। तो चीज़ें आप लोग माइंड में फिट करें, न कि किताब में, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके करना है। लाइक तो बस एक ही बार किया जाता है, लाइक एक बार करें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो मेक श्योर कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हो और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लिए हो, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any further delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं। शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है ये, यानी कि मुख्तसर सवालात सबसे पहले हम लोग करेंगे, उसके बाद से तवील सवालात, फिर नेक्स्ट चैप्टर का मुख्तसर सवालात और फिर तवील सवालात। और थोड़ा मैं फास्ट कराऊंगी ताकि कम समय में हम लोग ज़्यादा क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कर पाएँ, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला सवाल है कि डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद लोगों के जहनों से क्यों फरामोश हो गए, यानी कि लोगों के दिलों से, लोगों के जहनों से जो है ना क्यों डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद फरामोश हो गए, यानी कि लोग इन्हें क्यों भूल गए। तो जवाब में देखिए लिखा गया है, वैसे तो आप लोगों को आंसर पता ही होगा क्योंकि चैप्टर में आप लोग ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ, पढ़ा ही चुकी हूँ। तो अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग अपने भाषा में भी लिख सकते हैं, अपने शब्दों में लिख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ज़रा वो जवाब में जो लिखा गया है, इस जवाब में स्टार्टिंग और लास्ट ज़रा देखिएगा कितने अच्छे तरीके से, और बीच में जो बातें लिखी गई हैं वो कितने खूबसूरती से लफ्ज़ों को सजा कर लिखी गई हैं, ज़रा देखिएगा। लिखा गया है कि डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद लोगों के जहनों से इसलिए फ़रामोश हो गए कि सुबुकदोशी के बाद उन्होंने गाड़ी रखना छोड़ दिया तो लोगों से मिलना मिलाना कम हो गया, इसलिए लोग भूल गए कि वह डायरेक्टर जनरल भी थे। वह गोशा नसी हो गए और नेम प्लेट भी लगाया तो सिर्फ अजीज़ अहमद का, जिसके नतीजे में लोग यह भी भूल गए कि वह सैयदज़ादे भी थे। यहाँ तक कि लोग यह भी भूल गए कि वह अजीज़ अहमद भी थे। मर्दुम फरामोशी उस मुकाम पर पहुँच गई कि अब लोग उनकी ज़ात को भी भूल चुके थे। तो ये वजह थी जिसकी वजह से लोग जो है ना डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद को भूल चुके थे, अपने जहनों से फ़रामोश कर चुके थे, ठीक है ना। क्योंकि डायरेक्टर जनरल अहमद जो है ना जब इनका रिटायरमेंट हुआ था तो वो गाड़ी रखना छोड़ दिए थे, तो लोगों से मिलना मिलाना बंद हो गया। उसके बाद से वो अपना घर के सामने जो नेम प्लेट लगवाए थे तो डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद न लगवा कर सिर्फ अजीज़ अहमद के नाम से लगवाए थे। तो लोग ये भी भूल गए कि सैयद अजीज़ अहमद सैयदज़ादे भी थे, यानी कि ये लोग भूल गए कि ये सैयद भी थे, ठीक है। और यहाँ तक कि कुछ सालों के बाद लोग इनकी ज़ात को भी भूल गए कि सैयद अजीज़ अहमद नाम का कोई इंसान भी है इस दुनिया में, ठीक है। दूसरा सवाल है कि आप डायरेक्टरी की लाश कब तक कांधे पर लिए फिरेंगे, यह बात बीवी ने सैयद अजीज़ अहमद से क्यों कही, बताना है आप लोगों को। देखिए जवाब में लिखा गया है कि यह बात बीवी ने सैयद अजीज़ अहमद से इसलिए कही कि डायरेक्टर के अहदे से रिटायर होने के बाद सैयद अजीज़ अहमद तकरीबन बेकार हो गए थे और अक्सर दोनों मियाँ बीवी पीरी की वजह से बीमार भी रहने लगे थे, इसलिए इसलिए तंगी में गुज़र बसर होती थी। इधर डायरेक्टर साहब सोचते थे कि अब कोई काम भी करेंगे तो वह डायरेक्टर से कमतर दर्जे का ही होगा, इसलिए वह किसी भी काम को अपने मेयार से पस्त समझते थे। इसलिए वह तंगी से गुज़र बसर को कमतर मेयार के काम में सबकी सबकी उठाने से बेहतर समझते थे। इसी वजह से बीवी ने सैयद अज़ीज़ अहमद को समझाया कि डायरेक्टरी के लाश को कब तक ढोते रहेंगे। तो ये बात थी, मतलब कि डायरेक्टर सैयद अज़ीज़ अहमद जो थे डायरेक्टर जनरल थे। अब डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से जब ये रिटायर हुए थे तो ये कोई भी काम करने जाते थे तो वो कमतर दर्जे का है। अब ये डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर से रिटायर हुए थे तो अब उनके सामने कोई भी काम होता था तो उससे कम दर्जे का ही लगता था, इसी वजह से ही वो काम कोई नहीं करते थे। तो यही इसी वजह से जो है ना उनकी बीवी कहती थी कि कब तक डायरेक्टर की लाश अब तक मतलब कब तक डायरेक्टर की लाश अपने कांधों पर ढोते फिरेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है कि आप बहुत काबिल और बड़े दानिश्वर हुआ कीजिए, असल बात यह है कि आपको मादी फ़ायदा क्या हुआ, बेटे ने यह बात क्यों कही। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि बेटे ने अपने अपने सुबुकदोश रिटायर्ड जनरल बाप सैयद अज़ीज़ अहमद से यह बात इसलिए कही कि आपको आप बहुत बड़े काबिल और दानिश्वर हो लीजिए, लेकिन आपको इससे मादी फ़ायदा क्या हासिल हुआ। बेटे के कहने का मकसद था कि आप चाहे कुछ की चाहे कुछ कीजिए, लेकिन हमें आमदनी से मतलब है, यानी चाहे आप जहाँ से ला कर दीजिए। बाप का मतलब है औलाद के लिए आमदनी का ज़रिया। अगर बेटे को बाप से कोई मादी फ़ायदा नहीं मिला तो बाप का वजूद ही बेकार है। ये जो है ना, ये बात बेटा जो है अपने बाप से कहता है, यानी कि सैयद अज़ीज़ अहमद से कहता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है कि वह ट्रांजिस्टर क्यों ढूंढ रहे थे। तो जवाब में लिखा गया है कि अपने बेटे और बीवी की अज़ियत आमेज़ सुलूक से जब अज़ीज़ अहमद तंग आ गए और फ़िक्र में इस कदर डूबे कि एक बार सख्त बीमार पड़ गए। ईसीजी कराया और डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने ख़तरनाक बीमारी का इशारा दिया और सिगरेट जो उनका पुराना साथी था, जिससे तन्हाई में गम गलत किया करते थे, उस पर डॉक्टर ने मुकम्मल पाबंदी लगा दिया। अब रातों को तन्हाई में लिखने पढ़ने के दौरान उन्हें सिगरेट की जुदाई का कर्ब सताने लगा। इस करब को मिटाने और गम गलत करने के लिए उन्हें एक पुराना साथी की याद आई, उनका पुराना ट्रांजिस्टर जो उन्हें दिल की बातें सुनाया करता था। अब वह ट्रांजिस्टर को नहायत शिद्दत से ढूँढने लगे। तो ये हो गया जवाब कि डायरेक्टर जनरल जो हैं वो क्यों ट्रांजिस्टर ढूंढ रहे थे, तो जवाब तो मिल ही गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है ये। सबसे पहला सवाल है कि भूले बिसरे गीत की तलखीस पेश कीजिए, यानी कि भूले बिसरे गीत का आप लोगों को सिंपली संक्षेप में वो इस कहानी में क्या बताया गया है ये आप लोगों को लिख देना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर निसाब अफसाना भूले बिसरे गीत शफ़ी जावेद का एक नुमाइंदा अफसाना है, जिसमें सुबुकदोशी के बाद तन्हाई के करब पर फ़नी चाबुकदुस्ती के साथ रोशनी डाला है। कहानी कुछ इस तरह है कि सैयद अज़ीज़ अहमद को डायरेक्टर जनरल के ओहदे से रिटायर हुए दस साल का अरसा बीत चुका था, यानी कि दस साल हो चुका था। सुबुकदोशी के बाद चंद दिनों तक दफ्तर में उनका आना जाना जारी रहा। तो माँ तो तो मातहत लोग भी सलाम कला सलाम कलाम करते रहे। लेकिन जब उन्होंने गाड़ी हटा दिया और घर में गोशा नसी हो गए तो लोगों से मिलना मिलाना भी कम हो गया। यहाँ तक कि अज़ीज़ अहमद ने घर में नेम प्लेट भी सिर्फ अज़ीज़ अहमद का लगाया। इससे नुकसान हुआ कि रफ्ता रफ्ता लोग यह भी भूल गए कि अज़ीज़ अहमद कोई डायरेक्टर भी थे और यह भी भूल गए कि सैयद अज़ीज़ अहमद जो हैं वो सैयद ज़ादे भी थे। यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा आया कि लोग यह फरामोश कर गए कि अज़ीज़ अहमद नाम का कोई आदमी भी था। अब अज़ीज़ अहमद सिर्फ चचा जान या फिर नाना जान रह गए थे। आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे क्या लिखा गया है। अब अज़ीज़ अहमद तन्हा रहने लगे थे। तन्हाई में उन्हें अपने अहदे अपने ओहदे का ज़माना याद आ रहा था। माजी के झरोकों में उन्हें अपना शानदार ज़माना फ़िल्म के मंज़र की तरह घूमता हुआ नज़र आ रहा था। माजी के समंदर में गोता लगाते लगाते वह ऊँघने लगते, फिर दिल बहलाने के लिए टीवी का न्यूज़ सुनने चले गए। वहाँ उनका नवासा जो था वो टीवी पर लो ऑन इंटरनेट नाम का प्रोग्राम देख रहा था। खबरों के आने के बाद खबरों के आने के इंतज़ार में वह ऊँघ गए, लेकिन नवासे ने उनकी मौजूदगी का कोई नोटिस नहीं लिया। आखिर उन्होंने टीवी पर मौजूदा प्रोग्राम के बारे में दरियाफ़्त किया, लेकिन नवासे ने उसका भी कोई जवाब नहीं दिया और उठकर चला गया। फिर सैयद अज़ीज़ अहमद खुद ही टीवी से उठकर चले गए और नवासा फिर आकर खामोशी से टीवी देखने लगा। ये सारी बात थी। आगे भी लिखा गया है, मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि बहुत लंबा आंसर लिखा गया है। ये तवील सवालात है ना, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है तो आंसर भी लॉन्ग होगा, लेकिन आप इसको अपने हिसाब से काट छाट कर छोटा कर सकते हैं और ज़रूरी नहीं है कि इसको लिखना। आप लोग इसको सिर्फ आंसर को सुन लीजिए और समझ लीजिए कि हाँ जवाब किस तरह से लिखा जाए, बस। और मतलब इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस आप लोग को समझ लेना है, माइंड में ये फिट कर लेना है कि हाँ जवाब इसी तरीके से लिखा जाएगा। आगे देखिए लिखा गया है, अब अज़ीज़ अहमद घर के बाहर आ गए और तन्हाई के करब से दो चार होने लगे। एक छोटा सा घर था, उसमें घुटन महसूस करने लगे। घर के लोगों का नज़रअंदाज करना तो एक अलामती बात थी, समाज ने भी उन्हें नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया था। किसी प्रोग्राम में जाते तो मिलने वाले भी उनको बेकारी का ताना देते। इस सूरत हाल से दो चार होने के बाद सैयद अज़ीज़ अहमद ने ज़िंदगी की बेसबाती और उसके फ़लसफ़ों को अच्छी तरह समझ लिया, लेकिन बीवी और बेटे थे कि उनको चैन से बैठने नहीं देते थे। यहाँ तक कि कुछ कमाने का पैसा कर कमाने का पेशा करने का मशवरा देते थे और दौलत की अहमियत का फ़लसफ़ा समझाते थे। यहाँ तक कि अज़ीज़ अहमद एक दिन सख्त बीमार हो गए। डॉक्टरों ने तशख़ीस की, तशख़ीस के बाद सिगरेट छोड़ देने और मुकम्मल आराम का मशवरा दिया। अब उसके बाद से इस तन्हाई के कर्ब में उन्हें अपना ट्रांजिस्टर याद आया, क्योंकि उनका जो सिगरेट था वो तो छूट ही गया।
जो उनका कदीम साथी था। अब उनको एक पुराना साथी याद आया, अपना ट्रांजिस्टर। अब अजीज़ अहमद ने ट्रांजिस्टर को तलाश करने में मसरूफ़ हो गए। घर वाले तंज़ी अंदाज में खामोशी से देख रहे थे, लेकिन अजीज़ अहमद ने हिम्मत नहीं हारा और रात भर तलाश करने के बाद आखिरकार ट्रांजिस्टर को ढूंढ निकाला। उनके चेहरे पर फातहाना और अब्दी मुस्कुराहट थी। सुबह के साढ़े सात बज चुके थे। भूले बिसरे गीत का प्रोग्राम ख़त्म हो चुका था और यहाँ पर इस सवाल का जवाब कंप्लीट होता है। आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि सैयद अज़ीज़ अहमद के किरदार पर अपने ख़यालात कलमबंद कीजिए। देखिए जवाब में लिखा गया, मतलब सैयद अज़ीज़ अहमद के किरदार पर अपने ख़यालात को वाज़ा करना है, यहाँ पर मतलब इजहार करना है, अपने ख़यालात का इजहार। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि पेश नज़र अफसाना भूले बिसरे गीत शफ़ी जावेद की फ़नकाराना सलाहियत का उम्दा नमूना है। इस अफसाने में सैयद अज़ीज़ अहमद मरकज़ी किरदार है, यानी कि मेन कैरेक्टर है। अफसाने के सारे किरदार इसी किरदार के इर्द गिर्द घूमते हुए नज़र आते हैं। सैयद अज़ीज़ अहमद अपने उरूज के ज़माने में डायरेक्टर जनरल पर वकार, डायरेक्टर जनरल के पुरवकार ओहदे पर नज़र आते हैं। उस पुरवकार ओहदे से सुबुकदोश होने के बाद रफ्ता रफ्ता लोगों के हाफजे से फ़रामोश होने लगते हैं। इसके अलावा सैयद अज़ीज़ अहमद बेटा, बीवी और नवासे के गलत रवैये और सफ़ाकाना सलूक और बेरहमी को नहायत शिद्दत से महसूस करते हैं। किसी बड़े ओहदे से रिटायर कर जाने वाला एक ऐसा शख्स अपनी गुज़श्ता ज़िंदगी के उसूल पसंदी, ईमानदारी और तर्ज रिहाइश के मुतालिक अपनों के दिल आज़ार तंज़ व तमस्ख़ुर को बर्दाश्त करता हो, अपनी बढ़ती हुई तन्हाई की करब का दावा फेंकी हुई एक बेकार शई ट्रांजिस्टर में ढूंढता है। यह उसी शख्स की ज़िंदा दिली की पुरअसर कहानी है। अज़ीज़ अहमद इस कहानी का एक ज़िंदा और मुतहर्रिक किरदार है। घर वालों की बदसलूकी पर उसका रद्द अमल एक ऐसे खुद आगाह और होशमंद शख्स का रद्द अमल मालूम होता है जिसने इंसानी रिश्तों के खोखलेपन के मुकाबले में ज़िंदगी की सच्चाइयों को दरियाफ़्त कर लिया है और जो उन रिश्तों से उलझने उलझने के बजाय उलझने, एक मिनट रुक जाए, जो उन रिश्तों से उलझने के बजाय अपने मामूलात ज़िंदगी से ही चंद लम्हों की खुशी के सा, खुशी के हुसूल की खातिर तन्हाई के रफ़ीक सहारों के तलाश से बाज़ नहीं आना चाहता। यह सहारे मुजर्रत रिसा सिगरेट जैसी शई और एक तरफ़ा तौर पर तन्हाई का दावा बन जाने वाला ट्रांजिस्टर जैसी बेकार सही ही क्यों ना हो। अफसाने के मरकज़ी किरदार अज़ीज़ अहमद के फ़िक्र व एहसास की अपना नशीब व फ़राज़ के जिस शदीद तूफ़ानों से गुज़री है, उसकी फ़नकाराना अक्कासी, अफसाना निगार की फ़नी बसीरत और इजहार व बयान पर उसकी कुदरत का उसकी कुदरत कांपती रहती है। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल है कि इस अफसाने की रोशनी में शफ़ी जावेद की अफसाना निगारी पर इजहार ख़्याल कीजिए। जवाब में लिखा गया है कि उर्दू अफसाना निगारी के उफ़क़ पर ख़ुसूसन सूबा बिहार के क्लासिकल अफसाना निगार में शफ़ी जावेद ने अपनी एक पुख्ता शनाख्त बनाई है। उनके ज़्यादातर अफसाने अदब बराए ज़िंदगी के नुमाइंदगी करते हुए नज़र आते हैं। ज़ेर नसर ज़ेर निसाब अफसाना भूले बिसरे गीत को भी उस ज़ुमरे का अफसाना समझना चाहिए जिसमें शफ़ी जावेद ने मौजूदा अहद के बदलते हुए हालात की रोशनी में आज के आज के सुलगते मसाइल पर बसीरत से बसीरत मंदाना रोशनी डाली है और मुलाज़मत पेशा लोगों की सुबुकदोशी के बाद बेकारी, तन्हाई और अपनों की अज़ियत नाक बदसलूकी के कर्ब की पैकर तराशी की है। आगे देखिए क्या लिखा गया है। बादल नज़र में अगर देखा जाए तो मौजूदा अफसाना भुला बिसरे गीत शफ़ी जावेद की खुद नविश्त सवाना या आप बीती नज़र आती है। यही वजह है कि माज़ी की रोमानवी यादें शफ़ी जावेद की अफसानवी फ़िक्र का महूर नज़र आती हैं। माज़ी के वाक़यात को मौजूदा अहद से नीम फ़लसफ़ा नीम फ़लसफ़ियाना अंदाज़ में जोड़ते हुए वो अपने अफसानों में थोड़े वक्फ़े से हाल और माज़ी के मिलने और रुखसत होने की कैफ़ियत मुसलसल जारी रहती है। यहाँ पर थोड़ा सा जो है ना मिटक गया है, बट कोई दिक्कत नहीं। फ्लैशबैक या कभी शऊर शऊर की तकनीक से संभालते हुए, संभलते रहते हैं। ठीक है, ये थोड़ा सा लिखा है। उसकी ज़ुबान अफसानवी फ़िक्र के एतबार से बदलती रहती है, लेकिन इस ज़ुबान में मौजूदा इंशा परदाना अनासिर उनके मखसूस असलूब की तरफ़ इशारा करते हैं। फ़नी नुक्ता नज़र से वह एक शायराना अंदाज़ है जो उनके अफसानों में रूमानी लहर को तेज़ करता रहता है। क़ुर्रतुल ऐन हैदर के बाद की नस्ल में शफ़ी जावेद ग़ालिबन इस असलूबी रिवायत के तन्हा वारिस हैं। अब यहाँ से नेक्स्ट चैप्टर, अगले चैप्टर का ये क्वेश्चन है, चैप्टर नंबर नाइन का समझिए कि सबसे पहले मुख्तसर सवालात है, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है कि Ibrahim saqqah की तालीम कहाँ तक हुई थी? तो Ibrahim saqqah धोरन गांव में सभी गांव वालों को पानी पिलाता था। अफसाना निगार के पोस्टिंग हाल में ही उसी गांव के स्कूल में उस्ताद की हैसियत से हुई थी। उनके पास भी Ibrahim saqqah पानी लेकर पहुंच गया। सच पूछिए तो Ibrahim saqqah पूरे गांव का इकलौता साकी था, यानी कि पानी पिलाने वाला शख्स था, और शायरी का ज़ौक़ भी रखता था। मगर तालीम के बारे में दरियाफ़्त करने पर उसने बताया कि वह चौथी दर्जा, मतलब चौथा दर्जा पास है, यानी कि चौथी दर्जा तक ये पढ़ा हुआ है। दूसरा सवाल है कि Ibrahim saqqah किससे मोहब्बत करता था? तो Ibrahim saqqah बेदार खां देशमुख की बेटी नहीं बल्कि बहन थी, ठीक है, बहन रहेगा। Ibrahim saqqah जो थी, Ibrahim saqqah जो था वो बेदार खां देशमुख की बहन से मोहब्बत करता था। बेदार खां देशमुख चूँकि समाज का एक दबंग आदमी था और Ibrahim saqqah एक मामूली भिश्ती था, पानी पिलाने वाला, जो घर घर पानी भरता फिरता था, इसलिए वो अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर सकता है। बेदार खां देशमुख की बहन, बेटी नहीं बहन, बहन भी इब्राहिम saqqah से उसी कदर प्यार करती थी, मगर वह भी बाप के डर से खामोश रहती थी। तीसरा सवाल कि इस अफसाने में किस गांव का किस्सा बयान किया गया है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इस अफसाने में धोरन गांव का किस्सा बयान किया गया है, जहां अफसाना निगार एक मुअल्लिम की हैसियत से पढ़ाते थे और नौकरी ज्वाइन करने के दूसरे ही दिन उनकी मुलाकात Ibrahim saqqah से होती है। धोरन गांव एक दूर अफ्तादा गांव था, जहां न बिजली थी न नल के पानी का इंतज़ाम था। लोग कुएं का पानी पीते थे और नारो जैसी मूज़ी मर्ज़ का शिकार हो जाते हैं। मुख्तसर यह है कि धोरन एक बहुत ही पसमानदा गांव था। चौथा सवाल है कि अब्दुर्रब और अब्दुल्ला भैंसा कौन था? तो अब्दुर्रब धोरन गांव के स्कूल के हेडमास्टर थे। यह उस वक्त की बात है जब अफसाना निगार इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल बनकर धोरन गांव गए थे और अब्दुर्रब के स्कूल का मुआयना करने के बाद स्कूल व अब्दुर्रब के हस्ब ख्वाह पर हस्ब ख्वाह रिपोर्ट तैयार किया था। लेकिन उस वाक़े से 25 साल पहले जब अफसाना निगार धोरन गांव के स्कूल में मुआयन मुअल्लिम की हैसियत से वहां गए थे तो उस ज़माने में धोरन गांव के सरपंच का एक लड़का था जिसका नाम अब्दुल्ला भैंसा था। तो अब्दुल्ला भैंसा कौन था? सरपंच का लड़का। और अब्दुर्रब कौन थे? तो स्कूल के हेडमास्टर थे। आगे बढ़ते हैं। पांचवा सवाल है कि अफसाना Ibrahim saqqah के खालिक कौन हैं और यह किस मजमूए से अख़ज़ किया गया है? तो अफसाना Ibrahim saqqah के खालिक सलाम बिन रज़ाक है। सलाम बिन रज़ाक महाराष्ट्र सूबे के रहने वाले हैं और यह कहानी वहीं के समाजी पस मंज़र में है। यह अफसाना सलाम बिन रज़ाक के अफसानवी मजमूआ शिकस्ता बूतों के दरमियान से माख़ूज़ है। यह समाज की कमज़ोर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की कहानी है। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवाल, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि Ibrahim saqqah के मरकज़ी किरदार का सरापा बयान कीजिए। जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर निसाब अफसाना Ibrahim saqqah सलाम बिन रज़ाक का एक बेहतरीन अफसाना है। इस अफसाने में अफसाना का इस अफसाने में अफसाने का उन्वान Ibrahim saqqah ही अफसाने का मरकज़ी किरदार है, यानी कि Ibrahim saqqah ही इस कहानी का मेन कैरेक्टर है और बकिया सारे वाक़यात व किरदार इसी किरदार के इर्द गिर्द घूमते हुए नज़र आते हैं। धोरन गांव में Ibrahim saqqah भिश्ती का काम करता है। इस गांव का यह वाहिद भिश्ती है जो पूरे गांव के लोगों को पानी पिलाता है, यहाँ तक कि पानी भरने के लिए शेख साहब के यहाँ भी आता है। और उस किरदार की तराश खराश में अफसाना निगार ने फ़नी चबकदस्ती का मुज़ाहरा किया है। अफसाना Ibrahim saqqah एक मामूली शक्ल व सीरत का इंसान है और मुआशी लिहाज से नहायत गरीब भी है।
सलाम बिन रज़ाक के एक मामूली और आम इंसान Ibrahim saqqah को अपने अफ़साने का मरकज़ी किरदार बनाकर उसकी ज़िंदगी के मसाइब, तकालीफ़, महरूमी और हसरतों को हमारे सामने लाकर रख दिया है। Ibrahim saqqah एक ख़ुददार और मेहनतकश इंसान है। वह किसी के रहम व करम और दूसरों के टुकड़े पर जीना नहीं चाहता, बल्कि मेहनत करके रिज़्क़ हलाल खाना पसंद करता है। Ibrahim saqqah एक एक बीस पच्चीस साल का नौजवान लड़का है, इसलिए उसकी शख्सियत के अंदर भी इश्क व मोहब्बत के एहसासात व जज्बात उमड़ते हैं। चुनांचा वह बेदार ख़ां देशमुख जैसे दबंग आदमी की बहन बहन रहेगा, बहन से मोहब्बत कर बैठता है, लेकिन गुर्बत और मुफलिसी की वजह से वह अपनी मोहब्बत पर अपनी मोहब्बत परवान नहीं चढ़ा सका। वो अपनी मरहूमियों को खामोशी से बर्दाश्त कर लेता है, यहाँ तक कि उसकी महबूबा महबूबा भी उसको चाहने के बावजूद मजबूर है और वह Ibrahim saqqah की जुदाई के गम में दुनिया को ही खैराबाद कह देती है। उसके बाद Ibrahim saqqah भी उस लड़की के कब्र पर अपनी जान दे देता है। ठीक है, दूसरा सवाल है कि अफ़साना Ibrahim saqqah के पेश नज़र सलाम बिन रज़ाक की जज्बात निगारी पर रोशनी डालिए। जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर नज़र अफ़साना Ibrahim saqqah सलाम बिन रज़ाक का एक जज्बाती अफ़साना भी कहा जा सकता है। इस अफ़साने में सलाम बिन रज़ाक ने जज्बात निगारी पर भरपूर तवज्जो दी है। अफ़साना के मरकज़ी किरदार Ibrahim saqqah की तराश खराश जिस अंदाज़ से अफ़साना निगार ने किया है, उस उससे अफ़साना निगार के जज्बात निगारी की सलाहियत का इजहार होता है। इस कहानी में एक भिश्ती का वाक़या है, इस तरह से बयान किया गया है कि जो जो बज़ाहिर अपने किरदार के एतबार से एक आम और मामूली आदमी नज़र आता है, मगर उसकी शख्सियत के अंदर जिस किस्म की काबिल तवज्जो ख़ास और गैर मामूली ख़ुसूसियत पोशीदा है जो तदर्जा नज़र आती है और उन पर से एक के बाद एक तह खोलने और उसके साथ ही उसके ज़िंदगी के अंजाम के पेशकश में सलाम बिन रज़ाक ने बेपनाह तख्लीकी सलाहियत का मुज़ाहरा किया है। बिल्कुल मामूली सूरत व शकल का यह गरीब भिश्ती अपने ज़िंदगी के तकालीफ़, महरूमियाँ और उसकी हसरतों से अच्छी तरह वाकिफ़ है। वह फ़ितरतन खुददार और मेहनती है। वह किसी के रहम व करम और दूसरे के टुकड़ों पर जीना नहीं चाहता है। यह तमाम बातें कहानी के रावी की मार्फत कई वाक़यात और उसके किरदार के मुख्तसर मुकालमों के ज़रिए उस अफ़साने में उम्दा फ़नकारी के साथ बयान हुए हैं। किसी को चाहने और चाहे जाने की खुद खुद उसके किरदार खुद उसके किरदार खुद उस किरदार की अंदरूनी और पोशीदा एहसासात की ईमाई और उसके इश्क के अलमनाक अंजाम की ड्रामाई पेशकश में सलाम बिन रज़ाक ने जज्बात निगारी का के कमाल का मुज़ाहिरा किया है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल है कि Ibrahim saqqah की मौत किन हालात में हुई, तफसील से बताएँ। जवाब में लिखा गया है कि Ibrahim saqqah की मौत अजीब व गरीब हालत में हुई। पहली बात तो यह कि वह बेदार खां देशमुख की बहन से इश्क करता था और गुर्बत की वजह से अपने इश्क के इजहार की जुर्अत नहीं रखता था। चूँकि बेदार खां देशमुख समाज का दबंग और मगरूर किस्म का आदमी था, यहाँ तक कि उसकी बहन भी Ibrahim saqqaa से इश्क करती थी, लेकिन उसमें भी इजहार की जुर्अत नहीं थी। एक दिन अचानक सुना गया कि बेदार खां देशमुख के यहाँ रात में चोर घुस आया था, लेकिन चोर पकड़ा नहीं जा सका, मौका देखकर भाग गया। फिर दो तीन दिनों के बाद मालूम हुआ कि बेदार खां देशमुख की बहन ने खुदकुशी कर लिया। रात ही में जनाजा उठाया गया और दफन करने के लिए कब्रिस्तान ले गए। Ibrahim saqqaa रात की तारीकी में चादर ओढ़कर शेख जी से मुला मिला। इस हालत में कि बुखार से कांप रहा था और उसके पूरे जिस्म पर लर्ज़तारी था। उसने एक मीठी एक मुट्ठी मिट्टी शेख जी के हवाले किया, मतलब कि मास्टर साहब को दिया, बेदार खां देशमुख की बहन बहन की कब्र पर मेरी तरफ से डाल दीजिएगा। इधर जनाजे में शामिल लोग सरगोशियाँ कर रहे थे कि बेदार खां देशमुख के बहन ने खुदकुशी नहीं की थी, बल्कि उसका कत्ल कर दिया गया था, इसीलिए रातों रात दफन कर दी गई। यह भी सरगोशियाँ सुनने को मिली कि बेदार खां के घर में चोरी नहीं हुई थी, बल्कि उसकी बहन का आशिक आया हुआ था। फिर तीसरे दिन यह खबर मिली कि बेदार खां देशमुख की बहन के कब्र पर कोई आदमी बेहोश पड़ा हुआ था। सवेरे में लोगों की भीड़ लग गई। देखा गया तो Ibrahim saqqaa की लाश कब्र से लगी हुई थी। इस तरह Ibrahim saqqaa का किरदार अपने इल्मिया अंजाम को पहुंच गया। तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है कि समाज के एक मामूली फ़र्द को मरकज़ी किरदार बनाकर सलाम बिन रज़ाक ने कारी को अंदर से झिझोर दिया है, इस कौल की वजाहत कीजिए। चलिए जवाब में देखते हैं। जवाब में लिखा गया है कि अफसाना Ibrahim saqqaa सलाम बिन रज़ाक का एक ऐसा अफसाना है जिसका मौजू मौजूदा समाज में राइज नाहमवारी है। चुनांचे हिंदुस्तान को आज़ाद हुए निस्फ़ सदी से ज़्यादा का अरसा गुज़र चुका है, लेकिन समाजी नाहमवारी, ज़ात पात, छुआछूत, गरीब अमीर भी गरीब अमीर अभी तक तमाम तरफ तरफतना सामानियों के साथ मौजूद है। आज भी कोई निचले तबके का इंसान ऊंचे तबके के इंसान के साथ मोहब्बत जैसे अपने पाकीज़ा रिश्ते का इजहार नहीं कर सकता है। इस समाज की पाबंदियों का ख्याल करना पड़ता है। वह जानता है कि ये समाज इस रिश्ते को कबूल नहीं करेगा और उस पर पाबंदियाँ आयद कर दी जाएंगी या वह समाज से खारिज कर दिया जाएगा। अफसाना निगार सलाम बिन रज़ाक ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में समाज में राइज उस ख़राबी को अपने अफसाना अपने अफसाना Ibrahim saqqaa में दिखलाया है और कारी को झिझोड़ कर रख दिया है। उन्होंने Ibrahim saqqaa को एक अलामत के तौर पर इस्तेमाल किया है। Ibrahim saqqaa में खुददारी है, वह मेहनत करके अपना पेट पालता है, उससे पूरे गांव वाले फ़ायदा उठाते हैं, लेकिन फिर भी वह गांव की चौधरी बेदार खां देशमुख की बहन से मोहब्बत का ऐलान पूरे समाज में नहीं कर सकता है। आखिर उस मोहब्बत में आशिक और माशूक दोनों की इल्मी अंदाज़ में मौत हो जाती है। Ibrahim saqqaa की शख्सियत और उसकी पाकीज़ा मोहब्बत और उसकी नाकामी और दोनों का अलमिया अंजाम ऐसे वाक़यात हैं जो कारी के ज़हन को अंदर से झिझोड़ कर रख देते हैं। पांचवा सवाल है कि अफ़साना Ibrahim saqqah के वहदत तासिर पर एक नोट लिखिए। जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर निसाब अफ़साना Ibrahim saqqah सलाम बिन रज़्ज़ाक़ का एक ऐसा अफ़साना है जिसमें शुरू से आखिर तक वहदत तासिर मौजूद है। इस अफ़साने में वाक़यात का बयान बहुत खूबी के साथ हुआ है। उसमें रब्त व तसलसल भी मौजूद है। हर वाक़या एक दूसरे के साथ कड़ी की तरह जुड़ा हुआ है। बाज़ औक़ात ऐसा मालूम होता है कि हम अफ़साना नहीं पढ़ रहे हैं बल्कि किसी ड्रामे का मंज़र देख रहे हैं। अफ़साने की इब्तिदा भी ड्रामाई अंदाज़ में होती है। आखिर में जनाजे को कब्रिस्तान ले जाते वक्त का मंज़र तो चलता फिरता ड्रामा ही है। किरदारों के ज़रिए जो जो मुकालमे अदा हुए हैं वह इंतहाई सादा और रवां हैं। मतलब ज़्यादा टफ जो है ना मुकालमे का यूज़ नहीं किया गया है, बहुत ही आसान भाषा है उसमें। यह कहानी Ibrahim saqqah की तरह ही सादा तकनीक में है और शेख साहब के हाफ़िज़े और यादों में यह कहानी उभरती है। गोया फ्लैशबैक तकनीक का इस्तेमाल हुआ है। कहीं कहीं शऊर की शऊर की रो शऊर की रो का इस्तेमाल करके अफ़साना निगारी ने माज़ी और हाल की सीग़ों को मिला देने में कामयाबी पाई है। मतलब कि फ्लैशबैक का यूज़ किया गया है, मतलब कुछ साल पहले की बात की, कुछ साल पहले की कहानी बताई गई है और फिर उसके बाद की कहानी बताई गई है। ठीक है, Ibrahim saqqah कोई मुख्तसर नौश्ता नहीं है, लेकिन एक लेकिन क्या मजाल के उसकी ज़िंदगी से किसी पढ़ने वाले की आँख हट सके। असल वाक़या और ज़िंदगी पर इतना इर्तिकाज़ हैरत में डालने वाला है। अफ़साने की वहदत तासिर इस कदर तकाज़ और जान ही जान में Ibrahim saqqah की तरह घुलना शायद मुख्तसर अफ़साने का नुक्ता उरूज है। ये हो गया आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि सलाम बिन रज़्ज़ाक़ के अफ़सानवी ज़बान पर तबसरा कीजिए। अब यहाँ पर ज़बान भाषा के बारे में लिखना है। जवाब में लिखा गया है कि पेश नज़र अफ़साना Ibrahim saqqah सलाम बिन रज़्ज़ाक़ के अफ़सानवी मजमूआ शिकस्ता बूतों के दरमियान से माख़ूज़ है। ये समाज के कमज़ोर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की कहानी है। अफ़साना निगार काबिल मुबारकबाद है कि गम हुए पेशे और मिटती हुई ज़िंदगियों की सांसों की डोर को अपने अफ़साने में जमा करके उन्होंने एक बड़ा तहज़ीबी फ़रीज़ा अंजाम दिया है। सलाम की कहानी सलाम की यह कहानी अपने ज़ुबान, उसलूब और हैयत के एतबार से भी एक उम्दा कहानी के ज़ुमरे में आती है। कहानी के किरदारों के ज़रिए जो मुकालमे अदा होते हैं वह सादा और आम फ़हम है। Ibrahim saqqah के ज़रिए जो मुकालमे अदा हुए हैं वह ख़ास इसी तबके की ज़ुबान में हैं, जो इसके किरदार को ज़्यादा हकीकी बना देते हैं। इस कहानी का मौज़ू गरचा बहुत नया नहीं है, लेकिन अफ़साना निगार ने इसको जिस खूबसूरती से बरता है, सलाम बिन रज़्ज़ाक़ इस मौज़ू को भी ताज़ा और पुरकशिश बना देता है बना देती है। सलाम बिन रज़्ज़ाक़ जो है ना, सलाम की ज़बान, सलाम बिन रज़ाक की ज़बान इस मौजू को भी ताज़ा और पुरकशिश बना देती है। ज़बान और तकनीक दोनों लिहाज से यह अफसाना निगारी की फ़नकारी का उम्दा नमूना है और ये हो गया आंसर। तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग दो चैप्टर, चैप्टर नंबर एट और नाइन, इन दोनों चैप्टर का सोल्यूशन किए हैं। पूरा कंप्लीट क्वेश्चन आंसर हुआ है। जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन इन दोनों चैप्टर से आप लोग की बुक में पूछे गए थे वो सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट करा दी। आई होप आप लोग को समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट बचा है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो अगले वीडियो में मैं उस कंफ्यूजन को, उस डाउट को क्लियर कर दूँ। आज के इस वीडियो को चलिए यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।